सावली के मनजूसर GIDC से ये खबर सामने आ रही है जहाँ पर कल देर रात को प्लास्टिक बनाने वाली एक कंपनी में फीशन आग लगी थी आग इपकी ज्यादा फैल गई थी कि दुहें के खुबार तूर तूर तक दिखाई पड़ रहे थे जो जानकारी है उसके मताबिक के भी प्लास्टिक नाम की कंपनी में फीशन आग लगी थी और आपको काबू में पाने के लिए चार से ज्यादा दमकल टीमों की मदद ली गई थी पैसे दमकल विभाब को तुरंत इप्तला दे दी गई थी तमकल की टीमे मौके पर पहुँच भी गई थी लेकिन पात से छे घंटे की मौशकत के बाद तमकल की टीमों की और से आग पर काबू पाया गया था हलाकि किसी को कोई नुकसान नहीं हुआ है किसी के हताहत होने की खबर इस तुर्खतना में सामने नहीं आई है लेकिन उसके बावजूद भी कंपनी को काफी ज्यादा नुकसान पहुचा है और प्लास्टिक का सारा स्क्रैप जलकर खाक हो गया है ऐसी जानकारी मिट रही है इसे आपको बता दे कि फिर एक बार मंचू सर जी आईडिसी की कंपनी में आगल लगने के बाद आग को काबू मिलाने के लिए दमकल विभाग को काफी मशकत काने पड़ी थी ऐसे भी पहले भी कई ऐसी घटनाए सामने आ चुकी है अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान BRG News आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही BRG News की मोबाइल एप Google Play Store और App Store से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें